omshanti. उनतीस अक्टूबर की श्री धर्म सबका स्वागत है। परमात्मा कहते हैं कि मन बुद्धि द्वारा श्रेष्ठ स्थितियों रूपी आसन पर स्थित रहने वाले तपस्वीमूर्त भव। तपस्वी सदा कोई ना कोई आसन पर बैठकर तपस्या करते हैं। फिजिकल आसन की बात करी जा रही है यहाँ पर, लेकिन परमात्मा इसको हमारे नॉन फिजिकल आसन मतलब कि मन की स्थिति के अनुसार कह रहे हैं। आप तपस्वी आत्माओं <clears throat> का आसन है एक स्थिति। परमात्मा की याद में परमात्मा से बातें करना, इसको एक स्थिति कहा जाता है। एक ही चीज़ को याद करना, अनेकों चीज़ों में फंसना नहीं। फरिश्ता स्थिति, अपने आप को लाइट माइंडेड बनाना, हल्का बनाना, ताकि हम औरों की मदद कर पाएँ। परमात्मा से जुड़े रहना, परमात्मा का फरिश्ता, एंजल। इन्हीं श्रेष्ठ स्थितियों में स्थित होना अर्थात आसन पर बैठना। ये मेंटल आसन है, लेकिन हमने इसको अपनी दुनिया में फिजिकल आसन में कन्वर्ट कर दिया है। स्थूल आसन पर तो स्थूल शरीर बैठता है, लेकिन आप इस श्रेष्ठ आसन पर मन बुद्धि को बिठाते हो। मन और बुद्धि को एकाग्र करना, एक स्थिति बनाना, फरिश्ते स्थिति में रहना, सर्वशक्तिवान की स्थिति में रहना, यह आसन, मन के आसन से हैं सारे। वे तपस्वी एक टांग पर खड़े हो जाते हैं और आप एक स्थिति में एकाग्र हो जाते हो। दोनों का कॉन्ट्रास्ट बता रहे हैं परमात्मा। एक टांग पर खड़े हो जाना, एक टांग को ऊपर कर लेना, एक टांग नीचे रखना, और दूसरा है एकाग्रता, मन की एकाग्रता। उन्हों का है हठ योग और आपका है सहज योग। कितना अंतर हो गया दोनों में, फिजिकल योग और इजी योग। वो डिफिकल्ट है, ये आसान है। omshanti.